हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम chapter number six leisure time का एबीसी पार्ट सोल्व करेंगे। तो सबसे पहले हम सोल्व करेंगे Part-A को। Part-A है आपका tick the correct options. Part-A में आपने सही ऑप्शन को टिक करना है। तो यहाँ पर हमें फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, snake boat race is held in. First question में आपको क्या बोला गया है कि स्नेक बोट रेस जो है वो कहाँ पर होती है। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी केरला आएगा। क्लियर हो गया। इसी तरह से नेक्स्ट है आपका second question, a popular medium which establishes a direct contact between the actors and audience is. देखो सेकंड क्वेश्चन में आपको क्या बोला गया है कि ये जो आपको तीन ऑप्शंस दिए हैं इनमें से वो कौन सा पॉपुलर मीडियम है जो एस्टेब्लिश करता है डायरेक्ट कॉन्टैक्ट को एक्टर और ऑडियंस के बीच में। क्लियर है? तो बच्चों इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए थिएटर आएगा। तो ये हो जाएगा आपका सेकंड क्वेश्चन का आंसर। अब नेक्स्ट हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। तो नेक्स्ट है बच्चों आपका question number third, a game played by Ladakhis during summer is. देखो बच्चों थर्ड क्वेश्चन में आपको क्या बोला गया है कि लद्दाखीज के द्वारा, मतलब जो लद्दाख के लोग होते हैं उनके द्वारा समर के सीज़न में कौन सी गेम खेली जाती है। क्लियर है? तो बच्चों इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी पोलो आएगा। तो इसी तरह से नेक्स्ट है आपका question number four, Saina Nehwal plays, मतलब साइना नेहवाल क्या प्ले करती है? तो बच्चों इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी बैडमिंटन आएगा। ठीक है बच्चों, साइना नेहवाल जो है वो बैडमिंटन प्लेयर है। क्लियर हो गया। इसी तरह से नेक्स्ट है आपका question number fifth, a board game which was a part of Indian history and mythology was. देखो बच्चों फिफ्थ क्वेश्चन में आपको क्या बोला गया है कि ये जो तीन आपको ऑप्शन दिए हैं इनमें से वो कौन सी बोर्ड गेम है जो पार्ट है इंडियन हिस्ट्री और माइथोलॉजी का। क्लियर है? तो बच्चों इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए चौपर आएगा। और इसी के साथ आपका ए पार्ट का जो solution है वो कंप्लीट होता है। अब नेक्स्ट हम चलते हैं Part-B की तरफ।
तो नेक्स्ट है बच्चों आपका part B, fill in the blanks. ठीक है, पार्ट बी में आपने ब्लैंक्स को फिल करना है। यहाँ पर आपको हेल्प बॉक्स भी दिया है, इसी हेल्प बॉक्स से आप ब्लैंक्स को फिल करोगे। तो देखिए यहाँ पर आपको फर्स्ट ब्लैंक्स क्या दिया गया है, we all need time to blanks our bodies. ठीक है, तो ये जो ब्लैंक्स है इसमें आएगा रिलैक्स, मतलब हम सभी को अपनी बॉडी को रिलैक्स करने के लिए टाइम चाहिए होता है। क्लियर है? इसी तरह से नेक्स्ट है आपका second blanks, blanks is a traditional martial art of India. देखो सेकंड ब्लैंक्स में आपको क्या बोला गया है कि इंडिया का ट्रेडिशनल मार्शल आर्ट कौन सा है। ठीक है, तो इसका आंसर आएगा कुश्ती। बच्चों कुश्ती जो है वो एक फॉर्म ऑफ मार्शल आर्ट है। क्लियर हो गया? तो नेक्स्ट अब हम चलते हैं थर्ड ब्लैंक्स की तरफ। तो थर्ड ब्लैंक्स क्या है, the time spend away from work for entertainment and relaxation is called blanks time. तो देखो बच्चों अब आपको थर्ड ब्लैंक्स में क्या बोला गया है कि वर्क को छोड़कर आप एंटरटेनमेंट और रिलैक्सेशन में जो टाइम स्पेंड करते हो उस टाइम को आप क्या बोलते हो। क्लियर है? तो बच्चों इसका आंसर आएगा लाइजर। ठीक है बच्चों, जो टाइम आप एंटरटेनमेंट और रिलैक्सेशन में स्पेंड करते हो उस टाइम को आप लाइजर टाइम बोलते हो। क्लियर हो गया? तो ये हो जाएगा आपका थर्ड ब्लैंक्स का आंसर। अब नेक्स्ट हम चलते हैं फोर्थ ब्लैंक्स की तरफ। तो नेक्स्ट है आपका fourth blanks, blanks the tiger and goat game of Karnataka helps to develop strategy and team work. तो यहाँ पर आपको फोर्थ क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि वो कौन सी गेम है टाइगर और गोट की कर्नाटका में जो डेवलप करती है स्ट्रेटजी और टीम वर्क को। ठीक है, तो बच्चों इसका आंसर आएगा अडुहुली आता। बच्चों अडुहुली आता जो है वो कर्नाटका में खेली जाने वाली एक गेम है जो डेवलप करती है स्ट्रेटजी और टीम वर्क को। क्लियर है? तो इसी तरह से बच्चों लास्ट ब्लैंक्स है, blanks regulates breathing and relaxes our body as well as mind. ठीक है, तो बच्चों इसका आंसर आएगा प्राणायाम। मतलब प्राणायाम जो है वो रेगुलेट करता है हमारी ब्रीदिंग को और हमारी बॉडी और माइंड को भी रिलैक्स करता है। क्लियर है? तो बच्चों ये हो जाएगा आपका बी पार्ट का solution. अब नेक्स्ट हम चलते हैं पार्ट सी की तरफ।
तो नेक्स्ट है बच्चों आपका part C match the following. ठीक है, पार्ट सी में आपने मैच करना है। तो देखो यहाँ पर आपको फर्स्ट दिया गया है शतरंज। तो बच्चों शतरंज जो है वो एक बोर्ड गेम है, इसीलिए शतरंज जो है वो ऑप्शन ई बोर्ड गेम के साथ मैच हो जाएगा। और नेक्स्ट है आपका मेडिटेशन। तो बच्चों मेडिटेशन जो है वो ऑप्शन ए योगा के साथ मैच होगा। इसी तरह से नेक्स्ट है बच्चों आपका कराटे। तो बच्चों कराटे जो है वो फॉर्म ऑफ मार्शल आर्ट है, इसीलिए कराटे जो है वो ऑप्शन डी मार्शल आर्ट के साथ मैच होगा। नेक्स्ट है बच्चों नौटंकी। तो नौटंकी जो है बच्चों वो थिएटर में किया जाने वाला एक एक्ट है, इसीलिए नौटंकी जो है वो ऑप्शन बी थिएटर के साथ मैच होगा। और लास्ट है आपका कथाएं। तो बच्चों कथाएं जो होती हैं वो स्टोरी टेलिंग होती है, तो इसीलिए कथाएं जो है वो ऑप्शन सी स्टोरी टेलिंग के साथ मैच हो जाएगा। क्लियर हो गया? तो इसी के साथ बच्चों आपका चैप्टर नंबर सिक्स का एबीसी पार्ट का जो सोल्यूशन है वो कंप्लीट होता है।